यानी कि दोस्तों जो आठ नंबर वाला कानून है, तो अगर आप सऊदी अरब में नए आते हो और आपको कफिल अच्छा नहीं मिलता है या फिर टाइम पे सैलरी नहीं देता है, तो ये कानून आप लोगों के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बार फिर से हाजिर हूं मैं आप लोगों के लिए सऊदी अरब की दो बहुत ही लेटेस्ट और इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर। दोस्तों यहां पर सबसे पहली अपडेट वो है सऊदी अरब की ministry of human resource and social development की तरफ से है। तो दोस्तों सऊदी अरब की ministry of human resource and social development ने एक अनाउंसमेंट की है और कहा है कि सऊदी अरब के फाइनेंस और इंश्योरेंस जो सेक्टर हैं इनमें अब हंड्रेड परसेंट Saudization होगा, यानी कि जो अजनबी यहाँ पर काम कर रहे हैं वो हंड्रेड परसेंट अजनबी निकाल दिए जाएंगे। इनकी जो तादाद है कुछ इक्यानबे हज़ार के करीब में बताई जा रही है जो सऊदी अरब में इस वक्त काम कर रहे हैं। तो इसका मतलब यह है दोस्तों कि जो लोग इस सेक्टर में इस वक्त काम कर रहे हैं करंट टाइम में, ये न्यूज उन लोगों के लिए बैड न्यूज साबित हो सकती है, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर ऐसा हो रहा है तो आने वाले टाइम में उस जगह के और उस सेक्टर के अब वीजा भी नहीं इशू किए जाएंगे। तो ये जो न्यूज है तो कुछ लोगों के लिए ज्यादा बैड न्यूज साबित हो रही है। और दोस्तों यहाँ पर जो दूसरी अपडेट है वो भी सऊदी अरब की मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स की तरफ से ही, क्योंकि फाइनली अब मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स ने अब एक ऐसी न्यूज जारी कर दी है जो अभी तक आप अगर पास्ट में देखें तो अभी तक नहीं हुआ है। फाइनली दोस्तों सऊदी अरब की मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स ने जो लेबर होते हैं, डोमेस्टिक वर्कर होते हैं, उन लोगों को अब बिना कफिल के नकल कफाला यानी कि स्पॉन्सरशिप ट्रांसफ़र करने की इजाज़त दे दी है। अगर आप इस आसान भाषा में कहें तो आप अपने कफिल के बिना इजाज़त के आप कफिल बदल सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रोसेस को कंप्लीट करने में बहुत सारी शर्तें भी दी गई हैं, लेकिन मैं इस चीज़ की गारंटी लेता हूं कि अगर आपने इस वीडियो को लास्ट तक देख लिया तो मैं इस चीज़ की हंड्रेड परसेंट गारंटी ले रहा हूं कि आपको इस टॉपिक के बारे में कोई और वीडियो को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैंने हर एक चीज़ स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर कवर किया है। तो दोस्तों आ जाते हैं अपने टॉपिक पर और बात करते हैं सबसे पहली शर्त। तो दोस्तों यहाँ पर जो पहली शर्त रखी गई वो मिनिस्ट्री ने ये बताई है कि अगर आपके कफिल ने आपको तीन महीने या फिर उससे ज़्यादा से सैलरी ना दी हो, सैलरी का कोई भी अमाउंट पे ना किया हो, तब आप अपने कफिल के बिना इजाज़त के नकल कफाला करवा सकते हैं। अगर आप आसान भाषा में कहें तो आप अपने कफिल के बिना इजाज़त के ही आप अपना कफिल को चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो पहली शर्त है वो शर्त बहुत ही इंपॉर्टेंट थी, क्योंकि ऐसे केस बहुत ज़्यादा सऊदी अरब में आते रहते हैं, क्योंकि आपने भी सुना होगा, मैंने भी सुना कि कई लोगों को छः छः महीने की सैलरी नहीं दी जाती है। तो अगर आपके पास ऐसा होता है या फिर आपके साथ ऐसा होता है तो आप सिंपली एक्शन लेके अपने कफिल को बदल सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो दूसरी शर्त है वो ये बताई गई है कि अगर आपको कोई दस दिन तक लेने ना पहुंचा हो या फिर दस से ज़्यादा दिन तक लेने ना पहुंचा हो आपका कफिल, तो आप अपने कफिल को बिना बताए ही वहां से कम नकल कफाला ले सकते हैं। इस टॉपिक को दोस्तों आपको थोड़ा सा डिटेल समझने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर सऊदी अरब में कुछ कंपनीज ऐसी भी हैं जो इंडिया के अदर कंट्रीज से वर्कर्स को इंपोर्ट करती हैं या फिर मंगाती हैं, उसके बाद Airport से वो लेकर अपने वहाँ फार्म हाउस में चली जाती हैं। उसके बाद जब आपका कफिल वहाँ पर लेने पहुँचता है तो उसके बाद वो कफिल को सौंप देते हैं कि भाई ये आपका वर्कर रहा, ये आप इसको ले जा सकते हैं। तो वहाँ की बात की जा रही है कि अगर उस टाइम पर आपका कफिल आपके पास दस दिन तक नहीं पहुंचता है, जाहिर सी बात है कोई भी अगर कंपनी कॉन्ट्रैक्ट पर होगी तो कहेगी आपका कफिल नहीं आ रहा है, आप जहां जाना चाहे जा सकते हैं। तो वहां पर अगर आपका कफिल दस दिन तक आपको लेने नहीं पहुंचता है तब आप अपने कफिल की इजाज़त के बिना ही वहां से कफाला ले सकते हैं या किसी अदर कफिल के पास जाकर उससे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और सिंपली आप अपनी स्पॉन्सरशिप ट्रांसफर कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर तीसरी शर्त ये रखी गई है कि अगर आपको सऊदी अरब में आए हुए एक महीना या फिर उससे ज़्यादा हो चुका है और आपका इकामा अभी तक नहीं बना है। और इसी के साथ साथ अगर आपका इकामा एक्सपायर हो चुका है और अभी तक एक महीना होने के बाद भी या फिर एक महीने से ज़्यादा होने के बाद भी आपका इकामा आपके कफिल ने रिन्यू नहीं कराया है, तो सिंपली आप मकतब अमल में जाके वहाँ से रिक्वेस्ट लगाकर आप स्पॉन्सरशिप ट्रांसफ़र कर सकते हैं, कफिल बदल सकते हैं अपने कफिल की इजाज़त के बिना ही। दोस्तों यहाँ पर जो चौथी शर्त रखी गई है वो ये है कि अगर आपका कफिल आपको किसी दूसरे कफिल के पास भेजता है काम करने के लिए, वो अपने पास काम ना करवा के किसी दूसरे के पास काम करने के लिए भेजता है और वहाँ से वो पैसा लेता है जो कि आपको देता भी नहीं है, तब इस केस में आप मकतब अमल में जाकर उसकी शिकायत करके उसकी इजाज़त के बिना ही आप किसी तीसरे कफिल के पास जा सकते हैं, आपके ऊपर कोई भी क्लेम नहीं किया जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर पांचवी शर्त ये रखी गई है कि अगर आप जिस घर में काम करते हैं, जिस घर के आप डोमेस्टिक वर्कर है, उस घर में आपसे कोई दुर्व्यवहार करता है या फिर कोई बदसलूकी करता है या फिर किसी तरह की हैरेसमेंट करता है, मारता है, गाली देता है, इस केस में भी आप जाकर सिंपली मकतब अमल में कॉन्टैक्ट करके वहाँ से जाकर के आप अपने कफिल की इजाज़त के बिना ही सिंपली स्पॉन्सरशिप ट्रांसफ़र कर सकते हैं, आपके ऊपर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और दोस्तों यहाँ पर छठी अपडेट ये भी रखी गई है कि अगर आपके कफिल ने आपके ऊपर गलत तरीके से या फिर आपको परेशान करने के लिए गलत हरूब लगा दिया है, तो हरूब वाली बात मैंने इस वाली वीडियो में आपको बताई थी और हरूब वाली वीडियो दोस्तों आपको इस वीडियो के लास्ट में यहाँ पर मिल जाएगी। आपको उस वीडियो को देखना बहुत जरूरी है क्योंकि वो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप सऊदी अरब के लेबर लॉ को समझना चाहते हैं। इस केस में दोस्तों आपको लेबर कोर्ट में जाना होगा, वहां पर केस करके आपको केस जीतना भी पड़ेगा और जीतने की पूरी प्रोसेस मैंने आपको इस वीडियो में बताई है। जीतने के बाद आपको ये साबित करना पड़ेगा कि आपके कफिल ने आपके ऊपर जो हरूब लगाया है वो सरासर झूठ है, बेबुनियाद है। उसके बाद आप अपना कफिल ट्रांसफ़र कर सकते हैं बिना अपने कफिल के इजाज़त। और दोस्तों यहाँ पर सातवीं शर्त ये रखी गई है कि अगर आपका कफिल आपको बिना बताए ही नकल कफाला कर देता है किसी दूसरे कफिल के पास, अगर आप इसको थोड़ा डिटेल से समझे, जैसे कि मान लीजिए मेरा कफिल है और मुझको पता भी नहीं, वो मेरी स्पॉन्सरशिप ट्रांसफ़र कर देता है अपने भाई या किसी अदर पर्सन के पास में, उसके बाद में मुझे पता चलता है कि हाँ भाई मेरा कफिल तो ये था लेकिन अब ये हो चुका है। उस केस में आप क्लेम कर करके सिंपली आप अपने कफिल को बिना बताए ही आप किसी तीसरे कफिल के पास जा सकते हैं, आपको कोई रोकने वाला नहीं है। और यहाँ पर दोस्तों आठवीं और सबसे इंपॉर्टेंट शर्त ये रखी गई है कि आपका ट्रायल पीरियड कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट करने के बाद भी आप अपने कफिल को बिना बताए ही अपनी स्पॉन्सरशिप ट्रांसफ़र कर सकते हैं या फिर नकल कफाला ले सकते हैं। क्योंकि अगर आप सऊदी अरब में नए आते हैं तो ये जो शर्त रखी गई लास्ट वाली, ये आप लोगों के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको समझने की ज़रूरत ये है कि जैसे कि मान लीजिए आप नए सऊदी अरब में आते हैं तो महीना या फिर पंद्रह दिन के लिए आपका कफिल आपको ट्रायल पे रखता है। उस टाइम पे वो ये देखता है कि बंदा मेरे लिए सही है या नहीं है। उस टाइम आपको भी पता चल जाता है कि ये कफिल मेरे लिए सही है या नहीं है। तो उस टाइम का जो पीरियड होता है वो होता है ट्रायल पीरियड कॉन्ट्रैक्ट। तो उस टाइम पे अगर आपको लगता है कि आपका कफिल अच्छा नहीं है या फिर आपके कफिल को लगता है ये जो वर्कर आया है ये मेरा अच्छा काम नहीं कर पाएगा, उस टाइम पे अगर दोनों में से कोई एक आदमी असहमत होता है आपको लेकर, या फिर आप अपने कफिल से संतुष्ट नहीं है या फिर आपका कपिल आपसे संतुष्ट नहीं है, टाइम पर आप अपना ट्रायल पीरियड कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट करने के बाद भी आप अपना स्पॉन्सरशिप ट्रांसफर ले सकते हैं, या फिर अगर आप कहें तो नकल कफाला ले सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन यहाँ पर मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं, ये चीज़ दोनों पर डिपेंड नहीं करती है। यहाँ पर कफिल या फिर वर्कर दोनों में से कोई एक चाहे तो सिंपली नकल कफाला लिया जा सकता है। तो ये थी कुछ जरूरी न्यूज जो मुझे लगा आप लोगों के साथ शेयर कर देनी चाहिए। I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, क्योंकि ऐसी यूजफुल वीडियो यहाँ पर आपको मिला करती हैं। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट का सेक्शन खुला हुआ है, अन्यथा मैं मिल जाऊंगा आपको इंस्टाग्राम पर भी। इंस्टाग्राम का लिंक यहाँ पे आपको दिख रहा है।